देखिए, उत्राखंड अधिनस चनेन आए होगा, जिसमें लगातार क्रिस्चाचार सामने आ रहा है। उत्राखन का युवा शड़कों को उतर रहा है, धरनी प्रदेशन कर रहा है, सारे मंत्रियों को विदाइकों को ग्यापन दे रहा है, हाई कोट की भी लड़ाई लड़ रहा है, लेकिन कहीं सुनवाई नहीं होगी, अगर हम इसको देखेंगे तो जीरो टॉल्लेंस की सरकार स साफ साफ इसमें सामिल लजर आती है, विदान सभा में इस मुद्धे को हमने उठाया, सारे एविडेंस उनको बताए, साफ साफ प्रिस्टाचार दिखाई दी रहा है, तो सरकार के मुखिया का अभी तक कोई जवाब आया नहीं उसमें, परना कोई टिपण ही करी, युवा सरकार, युवा प्रदेश, युवा मुख्यमंत्री और युवा सब्कूपर, युवा अतास, युवा निरास, युवा का भौई शैदर पर, महंती, युवा दस्टाचार के भीट चड़ रहे हैं, तो सरकार युवाओं के परति कहीं गंभीर नहीं देती, सरकार उत्राख साथ वीडियो में यह कहते हुए नजार आ रहे हैं कि हम लेते हैं पैसे तुम जो करना है कर लो, इखिला कोई कारवाई नहीं होती, तो कहीं कहीं इसमें सरकार की सनलिक्तिता दिखाई देती है अगे बच्चे क्या करेंगे, जो अभी एक्जाम के तयारी वगेर चल रही है, जब विपत्च इतनी आवाज उठा रहा है, विदान समा में भी आवाज उठा लिए, तो बाके कोई और जगा बच्ति नहीं है, अब क्या करें, क्या विपत्च की भी नहीं सुनी जा रही है आज मुझे लगता है कि अगर इमानदार सरकार होती तो अधिनस सिवा चैनायोग के अध्यक्ष और सची दोनु सलाखों के पीछे होते हैं, सामिल है, सामिल है, सभी आज होगी तो सफेद पोस भी निकलेंगे, और दूसरी बात सरकार उत्राखन के यहां के परती गंधीर तहरेने ही है, उनको रोजगा देनने के प्रती है, आज आप देखिया पौलिस की इक बरती जिले वार हो थी थी असे प्रदेश में कर दिया, चमूली का यहां कि अदे से परिशार करनी है और बोली लगनी है और हमारे इन सीमान्त चेत्र के पहाल के लोग तो इमांदार हैं यहां के लोग तो जो है इतनी पूझी निदी पहाएंगे स्टेट मेली आए खुला ब्रस्टाचार साब उसमें बू दिखाई दे रही है कि आप जिलेवार क्यों नहीं